हेलो दोस्तों कैसे यहां पची होंगे में विच्छी हूं राम राम आज हम चलते हैं खेतों में घूमने काफी दिन से खेतों में घूमने नहीं गए हैं तो देखते हैं खेतों में क्या हो रहा है तो अब हम चलते हैं खेतों में घूमने के लिए तो आप देख सकते हैं दोस् प्रणंगन के पेड़ और यह मैथी खड़ी है जिसका साग बनता है मैथी जो होती है और यह बीच में लेसन है हमारे हां गयहुं को काट कर इस तरह से बांद देते हैं गयहुं के जूने में और फिर इसको मसीन में डाल देते हैं तो आसानी होती है अब यहां पर यह खाना के लिए गया है दो पैर हो गयी है और यह गया हो पूरी तरह से पक चुकिए आप हरे नहीं बिलकुल भी जब पूरे किए खेट पीले हो जाते हैं तो गयम करते हैं और यह पक जाते हैं अच्छी तरह से यह मेरे आगे-आगे गाई चल रही है तो मैं इने आगे-आगे ले जा रही है और ये रस्ता पर किसी में डंडा लगा दिया है मेरी चुन्नी भी फस गई इसी में तो गाय काफी आगे पहुंच सेकें तो अब मैं जल्दी जल्दी चल्द और इस बीन में पानी भी लग चुका है तो बीन्स काफी जाधा तूट रही है लेकिन इस खेट की तूट चुकए है तो पैड़ से तूट गई है और इतनी यत्मी बड़ी हो गई और यह हर खेत में नहीं होने के बजाइज से इस खेट के गिंव में जैदा घास हो गाई है जो यह से ऐओ पर नानaven जल रही है तो लिख RICH तंगाष फूरे खेत में ग्यार और यहर प्थक भी नहीं पा इस घाक्ता जाए से ठीकusan यह अम कि यह यहां पर हवा की बजया से साम भी नीचा गीर गया और धर से कटने शुरू हो एग विद्धनी जादा हवा चलती यहां पर रात को कि सारे गेंग गिर गए और इस खेट के तो गास के बैस से कुछ हवा की बजा से भी गिरे हुए इस खेट में कितने अच्छे फूल हैं कि आपको दिखाई दे रहे होंगा और बीच में एक सूरज मुखी का पेल रहे हैं इधर को कि इधर 14 फिशी तरह की फूल होते हैं मैं काफी दूरा चुकी हूं खर से पर मा आपको दिखा ती हूं मेरा घर यहां पर कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है कि चलिए में घर काफी दिन है अभी तो और मैं आपको दिखा देने तो बहुत अच्छे फूल है यहां पर मैं आई हूं अकेली मेरे साथ कोई नहीं आया तो यहां पर इस खेत की नराई चल रही है बिन्दी है इस खेत में और यह सारा लेसन और धनिये का खेत है बीच में वह सरस्व पढ़ी है तो अब मैं घर चलती हूं काफ जादा रात हूं चुकिया है और वह लड़की कट्टेम कुछ लेकर आ रही है वो गाड़ी जो जारी है व विंसरे बहूं है इस तरह की गाड़ी में विंस जाती है इस बीटी के पेड इस तरह की होते हैं आपको दिख रहे हूंगी या लग-लग क्यायरे में इन ही पेड़ों की यहां पर नराई चल रही है इसी खेत की यहां पर और यह मटका बीच में लगा दिया है तो मैं आपको फूल थोड़े पास से दिखाते हूं काफी सुन्धर है कितने सुन्दर दिख रहे हैं फूल यह बींस के चार ओर होते हैं और यह बिक भी जाते हैं मेले में यह बाजार में कहीं भी गंगा के किनारे भी बिक जाते हैं जहां लोग पूजा-पूजा करते हैं महां पर कि कि काफे जादा साम हो चुकी है रोटी भी मुझे बनानी घर चल तो मैं जल्दी जल्दी घर चलते हूं काफी दूर आ चुकी हो मैं कहीं पर हैंसे मेरा घर दिखाई नहीं देरा तो अब मैं चल्दी चलती हैं कि यह सरसूं काट कर डॉब कर दे देगें तो में आपको इसमें जो दानी में ये तहींदि निकलता है वो दिखाती हूं ये सरसूं पकचुकी है हुआ कि इस तरह के दानी निकलते सारे गिर गए हांस से आपको और तोड़ के दिखाती हूं तो इस तरह के दानी निकलते हैं यह बहुत कम है लेकिन काफी जादा निकलते हैं तो बहुत सारा तेल आ बहुत सकती आदा सकती हैं तो दुस्तों मैं अपने घर के पास हैं इधर समें ही मेरा मंद्र सामने तिख़ा दे रहा है और मैं काफी जल्दी जल्दी आ यह उन फार्प काफी चाह केत मेरे वड़े पास मैं और यहाँ पर यह वींस की बोरियां लगी हुई है यह इस तरह की बोरियों वींस भरी जाती है और इनकी ऊपर पानी भी छिड़का जाता है ताकि यह सूपकर मुर्जाना जाए तो मैं अपने घर पर आज चुकी हूं और देखती हूं घर क्या हो रहा है यह मेरी छोटी वहन जो कुछ दिल पहले रो रही थी और मेरी दादेमा यह जारू लगा रहे है घर पर कोई नहीं था इसलिए काफी बड़ा आंगन है इसलिए दो दो लोग जारू लगा रहे है तो